हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं संपत कुमार। आज की इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे कि पुलिस को गुप्त सूचना देने का क्या है कानूनी तरीका। इस वीडियो में मैं जो आपको कानूनी तरीका बताने जा रहा हूं, इस कानूनी तरीके के तहत यदि आप पुलिस को कोई भी गुप्त सूचना देते हैं तो आपको कोई भी परेशानी भविष्य में भी नहीं होगा। आप लोग कभी न कभी ये चीज़ पेपर में ज़रूर देखे होंगे कि पुलिस जब भी कोई अपराध का उद्भेदन करता है तो उसमें ये लिखा आता है कि गुप्त सूचना के आधार पर ऐसा कार्रवाई किया गया। तो आपको बता दें कि पुलिस यदि गुप्त सूचना के आधार पर कोई भी कार्रवाई करता है तो जो भी गुप्त सूचना पुलिस को दिया है उसका नाम कभी भी आउट नहीं होता है। यहाँ तक कि यदि कोई आरोपी को पुलिस गिरफ्तार करके जेल भी भेज दे, फिर भी वहाँ कोर्ट में भी गुप्त सूचना देने वाला का नाम कहीं सामने नहीं आता है। पुलिस को जो व्यक्ति गुप्त सूचना देता है उसे मुखबिर कहा जाता है। कोई भी यदि इलीगल एक्टिविटी कहीं पे हो रहा है तो उसका गुप्त सूचना पुलिस को दिया जा सकता है। जैसे अवैध तरीका से कहीं शराब बनाया जा रहा है, या बिना लाइसेंस का गन कोई व्यक्ति अपना घर में रखा हुआ है, या फिर कहीं पर जाली नोट का कोई धंधेबाज चल रहा है, या फिर कहीं सेक्स रैकेट चल रहा है, या फिर इसी भी प्रकार का और भी कोई इलीगल एक्टिविटी कहीं पे हो रहा है तो इसका गुप्त सूचना पुलिस को दिया जा सकता है। आपको बता दें, मुखबिर बनने का कुछ फायदा है तो कुछ नुकसान भी है। जो भी व्यक्ति मुखबिर का कार्य करता है उसको पुलिस के द्वारा कुछ न कुछ पैसा भी दिया जाता है। पुलिस उसको पैसा इसलिए देता है ताकि जहां पर भी कोई गलत एक्टिविटी हो रहा है, इलीगल एक्टिविटी हो रहा है, उस पर लगाम लगाया जा सके और अपराध कम हो सके। इसीलिए पुलिस जो है मुखबिर को कुछ पैसा भी देती है और लालच भी देती है। साथ ही साथ आप लोग कभी न कभी न्यूज़पेपर में ये भी देखे होंगे कि यदि कोई व्यक्ति फरार चलता है तो उसका सूचना देने वाले को कुछ इनाम पुलिस के द्वारा घोषित किया जाता है, यानी कुछ पुरस्कार का घोषणा किया जाता है, कुछ राशि का घोषणा किया जाता है। जब भी आप पुलिस को गुप्त सूचना दे रहे हैं तो यहाँ पर कुछ चीज़ आपको ध्यान में रखना होगा, नहीं तो फ्यूचर्स में आपको बहुत बड़ा समस्या हो सकता है। पहला चीज़ ये है कि गुप्त सूचना जब भी आप पुलिस को देते हैं तो हमेशा सीनियर पुलिस अधिकारी को देना चाहिए। जैसे एसपी को दे सकते हैं, एसएसपी को दे सकते हैं, एएसपी को दे सकते हैं, या फिर डीएसपी को गुप्त सूचना दे सकते हैं। आपको बता दें, गुप्त सूचना पुलिस को हमेशा मौखिक तौर पे देना चाहिए, यानी कि जब भी आप कोई इलीगल एक्टिविटी का पुलिस को गुप्त सूचना देने जा रहे हैं तो वहाँ पर आपको कुछ भी लिख के नहीं लेके जाना होगा और न ही पुलिस अधिकारी के सामने किसी प्रकार का कोई सिग्नेचर वगैरह करवाना होगा। हालांकि पुलिस भी हमेशा ये प्रयास करते रहती है कि मुखबिर के द्वारा उसे कुछ न कुछ सूचना मिलते रहे, जहां भी कोई इलीगल एक्टिविटी हो रहा है उसका सूचना मिले, ताकि अपराध पे लगाम लगाया जा सके। इसलिए पुलिस भी मुखबिर का जो भी मुखबिर बनता है उसका बहुत सम्मान भी करती है। तो यदि कहीं पे कोई इलीगल एक्टिविटी हो रहा है तो आप यदि पुलिस को गुप्त सूचना देने जा रहे हैं तो आपको Phone कॉल पे कभी सूचना नहीं देना चाहिए, ना व्हाट्सएप वगैरह पे कुछ लिख के भेजना चाहिए। हालांकि आप जो चीज़ का सूचना दे रहे हैं, जहाँ भी जो इलीगल एक्टिविटी हो रहा है उसका सूचना दे रहे हैं, तो उसका आपके पास प्रॉपर एविडेंस होना चाहिए। यहाँ पर हम एक एग्जाम्पल लेते हैं। मान लेते हैं कि कहीं पर शराब का अवैध धंधा चल रहा है और आप मुखबिर बन के पुलिस के समक्ष गए और पुलिस को बताया कि शराब का जो है अवैध तरीका से कारोबार किया जा रहा है, और पुलिस ने जो है जो व्यक्ति शराब का कारोबारी में लिप्त था उस व्यक्ति से मिल जाता है और पैसा वैसा लेके वो चीज़ को पुलिस दबा लेता है। साथ ही साथ आपका नाम भी पुलिस वहाँ पे आउट कर देता है। तो यहाँ पर आपको काफ़ी समस्या हो सकता है।
इसलिए आपको बताया मैंने कि जब भी आप गुप्त सूचना पुलिस अधिकारी को देते हैं तो आपको हमेशा सीनियर पुलिस अधिकारी को ही चुनना चाहिए, जैसे कि मैंने इससे पहले बता चुका हूँ। जब आप सीनियर पुलिस अधिकारी को बताएंगे तो हो सकता है कि आपको जो भी प्रोत्साहन राशि दिया जाए वो काफ़ी ज़्यादा हो सकता है, साथ ही साथ उस पर कार्रवाई भी हंड्रेड परसेंट हो सकता है। नेक्स्ट पॉइंट है कि जब भी आप पुलिस को कोई गुप्त सूचना देते हैं मुखबिर बन के, तो पुलिस उस घटना का, यानी कि आप जो भी इलीगल एक्टिविटी का जानकारी पुलिस को दिए हैं, तो उस पर डायरेक्ट छापामारी पुलिस नहीं करती है। पहले ये चीज़ पुलिस देखती है अपने स्तर पे कि आपका सूचना सही है या नहीं, क्योंकि आजकल समाज में ऐसा भी देखा जा रहा है कि आपसी दुश्मनी के कारण कोई व्यक्ति मुखबिर बन के किसी का झूठा जो है शिकायत कर देता है और उसके घर में रेड पुलिस के द्वारा करवा दिया जाता है, जिसके कारण समाज में भी उसका प्रतिष्ठा पर कुछ ठेस पहुँच सकता है। इसलिए आपको ये चीज़ हमेशा ध्यान में रखना चाहिए कि कभी भी मुखबिर बन के कोई भी झूठा गुप्त सूचना पुलिस को नहीं देना चाहिए। यदि आप ऐसा करते हैं तो हो सकता है पुलिस आपको भी गिरफ्तार कर ले। जब भी पुलिस मुखबिर के गुप्त सूचना के आधार पर कोई बड़ा कार्रवाई करता है तो पुलिस मुखबिर का नाम हमेशा गोपनीय वहाँ पर रखती है। यहाँ तक कि यदि मीडिया के सामने भी पुलिस को उस यहाँ तक कि मीडिया के सामने भी यदि पुलिस को उस घटना के बारे में कुछ बताना हो तो वहाँ भी पुलिस ये बोलती है कि मैंने गुप्त सूचना के आधार पर ये कार्रवाई किया। साथ ही साथ यदि कोर्ट में भी ट्रायल उस चीज़ का शुरू होता है तो वहाँ भी पुलिस हमेशा गुप्त सूचना के आधार पर ही यही बात को दोहराती है, यानी कि मुखबिर के आधार पर मैंने कार्रवाई किया, ये बात को दोहराती है। और कोर्ट भी और कोर्ट भी ये कभी नहीं कहता है कि कौन मुखबिर था नहीं था उसका, और कोर्ट भी ये चीज़ नहीं पूछती है कि मुखबिर कौन था या फिर गुप्त सूचना देने वाला कौन व्यक्ति था। यानी कि मुखबिर का यानी कि मुखबिर का चेहरा हमेशा शुरू से ही लास्ट तक छिपाया जाता है, यानी कि पर्दा के पीछे से ही मुखबिर हर चीज़ कर सकता है। यदि आपके भी आसपास में कुछ ऐसा इलीगल एक्टिविटी हो रहा है जो मैंने उदाहरण दिया वीडियो में, इसके बाद भी और कुछ इलीगल एक्टिविटी हो रहा है तो आप मुखबिर बन के पुलिस अधिकारी को सूचना दे सकते हैं।